Hello friends, welcome back to my channel. आज बनाएंगे सरसों का साग, वो भी बिना प्याज और लहसुन के, जिसके लिए पानी गर्म किया है। फिर इसमें मैंने तीन हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा डाला है इसमें। साथ ही इसमें मैंने एक के जी के जैसा सरसों डाला है, यानी सरसों का साग। और इसके साथ ही मैंने इसमें डाला है पालक, जो कि लगभग 300 ग्राम के जैसा मैं इसमें डालने वाली हूँ। आप सर, पालक की जगह पे बथुआ का साग भी डाल सकते हैं। ज़्यादातर लोग बथुए का साग यूज़ करते हैं दिल्ली में। सो मैंने आज इसमें पालक मिला दिया है और इसे थोड़ा सा गर्म पानी में बिठा दिया है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाती हूँ मैं इसमें, क्योंकि इसका अगर पका देंगे तो फिर ये इसका जो कलर है वो बिल्कुल बदल जाता है। सो यहाँ पे एक उबाल आने तक इसमें मैंने रखा और उसके बाद इसे निकाल लिया और ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड कर लिया। अब यहाँ पे चार टेबलस्पून तेल गर्म होने के बाद आधा छोटा चम्मच इसमें ज़ीरा और अजवाइन डाला, तीन चार चुटकी हींग, कूटा हुआ अदरक और फिर से मैंने दो हरी मिर्च डाला है इसमें। आपको जितना तीखा पसंद हो उतना आप डालें इसमें। आप सूखी साबुत लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर तीन बारीक कटे हुए। तो आप अगर लहसुन और प्याज खाते हो तो आप ज़रूर डालें, मैं नहीं खाती तो इसलिए मैंने नहीं डाला है। फिर इसमें मैंने डाला है नमक स्वाद के अनुसार। अब इसे भुनेंगे मीडियम फ्लेम पर और बिल्कुल मैश कर देंगे टमाटर को। अब इसमें मैं डाल रही हूँ बेसन और कॉर्न यानी मक्के का आटा। मक्के का आटा इसमें डाला जाता है, बेसन भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों को ही मिक्स करके दो दो चम्मच डाला है, चार चम्मच। तीन चार मिनट तक भुनने के बाद इसमें मैंने ग्राइंड किया हुआ जो पालक और सरसों को ग्राइंड किया था वो मैंने इसमें डाल दिया है। अब थोड़ी देर इसे पकाएंगे, फिर फ्लेम को बंद कर देंगे। इधर मैंने तड़के के लिए घी लिया है दो चम्मच। गर्म हो जाने के बाद थोड़ा सा हींग और यहाँ पे अदरक डाला है और ऊपर से हल्का सा तड़का लगाया है। रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।